हाई एवरिवान वेलकम टू मिस गीता ब्लोक्स तो आज मैं आपके साथ ब्रेट पीजा की रेस्पी सेयर करने वाली हूँ जो मैंने घर के ही समानों से इसे बनाया है और इसे बनाना बहुत आसान है तो आप इसे कभी भी बना सकते हैं बहुत आसान तरीके से बिना आउन का दावे पर मैंने इसे बनाया है तो चलिए अब हम इसे बनाते हैं तो सबसे पहले देखिए हमने लिया है ब्रेट के स्लाइस तो हमें इसके उपर बटर लगा देना है अगर आपकी पास गी है तो आप गी भी लगा सकते हैं आप कोई भी ब्रेट ले सकते हैं अपने हिसाब से मोटा या पतला तो महँ आपके दियो कर दिया है तो यहां पर मैं ने लिया है शेजवानसाइस आप चाहें तो पीजा에서 या टमैटो कईचप का भी इस्तमाल कर सकते है यहां पर मैंने लिया है सेजवानसHAM तो दिखिए कर देंगे दोनों ब्रेड के स्लाइसेज पर यह मैंने बहुत असान तरीके से बनाया है कि आप यह पे मैंने चीज लिया है वह हम इसके उपर रख देंगे अप चाहें तो चीज को ग्रेट करके भी डाल सकतें मैंने इसके पीसेस काट लिये हैं तो अब हम डालेंगे सिमला मिर्च मैंने ब्रेट पीजे पे सिमला मिर्च और टमाटर और प्याज का इस्तमाल किया है अगर आप चाहें तो इस पे पनीर या मसरूम कुछ भी आप एड़ कर सकते हैं अपने पसंदीदा कोई भी चीज तो इसी बहुत अच्छे से डेकोरेट करना है ताकि देखने में एक दम मार्केट जैसे लगे अब हम इसके उपर डालेंगे प्याज और अब देखने में कितनी अच्छी लग रही एक दम मार्केट जैसे इसकी ऊपर से हमें थोड़ा चीज जादा डालना है तो यह देखे अगर आप चाहें तो इसकी ऊपर से आप ग्रेट करके भी चीज डाल सकते हैं हमें यहाँ पी डालना है चिली फ्लैक्स चिली फ्लैक्स हमने घर पे ही बनाया है अब हम एड़ करेंगे और गेनो तो हमें अब क्या करना है हमें लेना एक फ्राइपन या आप दावा ले सकते हैं तो यह देखे मैंने इसके उपर हलका सा बटर लगा दिया है ताकि नीचे से जलेना तो अब हम क्या करेंगे यह ब्रेट पीज्जा इसके उपर रख देंगे यहाँ पे हमें गैस का फ्लेम लो रखना है तो यह देखिए हमने एकदम अच्छे से इसे रख दिया है अब हम क्या करेंगे ढग देंगे एकदम अच्छे से इसे इस्टीम करना है कहीं से इसमें वाफ न निकले तो ये देखिए हमारा पीजा बन के एकदम ready हो चुका है इसे हमने 10 से 15 मिनट तक medium flame पे इसे पकाया है तो अब हम क्या करेंगे इसे एक plate में निकाल लेंगे और एकदम हमें इसे गरम गरम ही बच्चों को देना है ताकि बहुत बच्चे खूस हो जाए तो ये देखिए मैंने इसे आप चाहें तो पीजा कटर से भी काट सकते हैं या चाकू से भी काट सकते हैं तो ये हमारा ब्रेट पीजा बन के एकदम ready हो चुका है ये easy easy recipe के लिए हमें कमेंट करते रहें और अपने दोस्तों में मेरी वीडियो सेयर करते रहें तो चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू बाई बाई